नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज के इस वीडियो में बताऊंगा कि mobile से Gmail account को कैसे डिलीट करें। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल वाला आइकॉन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे नया वीडियो डालो तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो mobile से Gmail आईडी को डिलीट करने के लिए सबसे पहले अपने mobile में जीमेल ऐप्स को ओपन कीजिएगा। Mobile में जीमेल ऐप्स ओपन हो जाने के बाद आपको क्लिक करना होगा यहाँ पे दाहिने साइड में कॉर्नर पे, तो क्लिक कीजिएगा यहाँ पे। तो mobile से Gmail आईडी को डिलीट करने के लिए यदि आप mobile में अन्य Gmail आईडी से भी लॉगिन हैं तो आप उस email आईडी को सिलेक्ट कर लीजिए जिसे आप डिलीट करना चाहते हैं। फिलहाल मैं इस email आईडी को सिलेक्ट कर लिया हूँ डिलीट करने के लिए। तो उस email आईडी को सिलेक्ट करने के बाद आपको क्लिक करना होगा मैनेज your Google account, तो यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। अब मैनेज your Google account पर क्लिक कर देने के बाद आप यहाँ से देख लीजिएगा, यही आपका email आईडी है और यही डिलीट होने वाला है। तो इसे डिलीट करने के लिए आपको क्लिक करना होगा यहाँ पे डाटा एंड पर्सनलाइजेशन पे, तो यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। अब डाटा एंड पर्सनलाइजेशन पे क्लिक कर देने के बाद यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करके आते हैं तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा डिलीट का। तो यहाँ पे देखिए ये ऑप्शन है डिलीट का, तो यहाँ पे आप क्लिक कीजिएगा। डिलीट ए सर्विस और your account, तो यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। अब यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शन मिलते हैं जैसे डिलीट ए गूगल सर्विस। यदि आप अपने गूगल की सर्विसेज को डिलीट करना चाहते हैं जैसे गूगल एडवर्ड या गूगल एडसेंस या और भी कुछ, तो यहाँ पे क्लिक करके इसे डिलीट कीजिएगा। और अपने अकाउंट को पूरी तरह से डिलीट करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा डिलीट your Google account, तो यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। अब आपको यहाँ पे अपने Gmail आईडी का पासवर्ड डालना होगा, तो यहाँ पे हम अपने Gmail आईडी का पासवर्ड डालता हूँ। Gmail आईडी का पासवर्ड डाल देने के बाद आप क्लिक कीजिएगा नेक्स्ट। अब यहाँ पे आपको कुछ मैसेज मिलते हैं, आप इसे अच्छी तरह से पढ़ लीजिएगा। इसमें बताया गया है कि आपके Gmail आईडी को डिलीट करने से आपको क्या क्या नुकसान हो सकते हैं। फॉर एग्जांपल, आप नेट बैंकिंग से ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करते वक्त email आईडी रजिस्टर्ड किए हैं तो आपको कुछ परेशानी आ सकती है। तो अब यहाँ पे इसे पूरी तरह से पढ़ लेने के बाद नीचे में आपको एक और ऑप्शन मिलता है, अगर आप अपने जीमेल के पूरी डाटा को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करके अपने जीमेल के पूरी डाटा को डाउनलोड कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, आपके Gmail आईडी में कॉन्टैक्ट या फिर फोटो हो तो उसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। अब नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करके आते हैं तो यहाँ पे आपको बताया जा रहा है कि आपके जीमेल से क्या क्या डिलीट हो सकते हैं। फॉर एग्जांपल, आपके जीमेल के सारे भी इनबॉक्स में जितने भी मेल आए होंगे वो सभी डिलीट हो जाएंगे और, और साथ ही आपके जीमेल पे जितने भी कॉन्टैक्ट अपलोड होंगे वो सभी के सभी डिलीट हो जाएंगे। तो यहाँ पे इसे डिलीट करने के लिए इस दोनों बॉक्स को टिक कीजिएगा और उसके बाद क्लिक कीजिएगा डिलीट अकाउंट। तो यहाँ से अब आपका Gmail account पूरी तरह से डिलीट हो जाता है। उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो समझ में आई होगी और आपके काम की होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों में व्हाट्सएप फेसबुक ग्रुप में। और ऐसे ही सिंपल सिंपल वीडियो मैं अपने चैनल पर लेके आते रहता हूं, तो आप मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। बाय।